हेलो बच्चों, फिर से welcome है आप सभी का रश्मि मैम की ए जोन क्लास में। तो रश्मि मैम है साथ, फिर डरने की है क्या बात। बच्चों, आज हम लोग कोडिंग और Decoding के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं, उसके कॉन्सेप्ट्स को समझने वाले हैं और उसके बाद इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चंस करेंगे। तो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उनमें कोडिंग और Decoding से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए आपको इसका कॉन्सेप्ट जानना बहुत ज़रूरी है। लाइक आप लोग अगर olympiad देते हो, इस टाइप के कोई भी एग्ज़ाम देते हो तो उसमें आ, इस टाइप के क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। तो हम लोग कोडिंग और Decoding के कॉन्सेप्ट को जानते हैं कि आखिर कोडिंग और Decoding होता क्या है, इसका आ, क्या फंडा है, कैसे हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, हम लोग उसके बारे में आज जानेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं हमारा कोडिंग और Decoding. तो कोडिंग क्या है? Coding is a method of expressing something in a secret way. Coding क्या है? एक मेथड है, किसी भी चीज़ को अगर हम एक्सप्रेस करते हैं किसी सीक्रेट वे में तो उसे हम कोडिंग कहते हैं। जैसे आप लोग कोई गेम भी अगर खेलते हो तो उसमें कुछ कोड बना देते हो किसी का, जैसे किसी का नाम राहुल है तो और किसी का नाम गीता है, तो आप क्या कर देते हो, राहुल क्या है गीता है और गीता क्या है राहुल है। तो इस तरह से आप लोग अपना एक सीक्रेट वे बना देते हो। तो आप अगर गीता बोलते हो तो बाकी बच्चे समझ जाते हैं कि वो गीता नहीं, गीता नहीं है, वो कौन है, राहुल है। तो इस तरह से हम किसी चीज़ को अगर सीक्रेट वे में एक्सप्रेस करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, कोडिंग, कोड करना, ठीक है। एंड Decoding क्या होता है? Decoding is a process to understand a code language. Decoding वो प्रोसेस है जिससे हम कोड लैंग्वेज को समझते हैं, है ना। कोडिंग Decoding क्या होता है? Decoding एक ऐसा प्रोसेस है जिसके द्वारा हम कोडिंग लैंग्वेज को समझते हैं। कोड में क्या लिखा गया है, जैसे आपने राहुल गीता बुलाया और लोगों ने समझ लिया कि वो राहुल है, तो उन्होंने कैसे समझा, वो जो वे होता है समझने का, अंडरस्टैंडिंग का जो वे होता है, उसे हम क्या कहते हैं, Decoding कहते हैं। तो चलिए, जैसे मैंने यहाँ पे एक और एग्जांपल लिया है कि इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि बॉय को सी पी जेड लिखा जाता है और टॉप को यू पी क्यू लिखा जाता है, तो टी ओ वाई टॉय को हम क्या लिखेंगे? तो यहाँ पे क्या किया गया, बी ओ वाई बॉय को सी पी जेड लिखा गया। तो बॉय एक वर्ड है, एक मीनिंगफुल वर्ड है, इसको हमने इस कोड में कन्वर्ट किया है। अगर हम सी पी जेड बोलेंगे तो अगला बंदा क्या समझ लेगा कि ये बॉय के बारे में बोला जा रहा है। तो ये ये क्या हो गया, हमारा कोड हो गया, ठीक है। टॉप के बारे में अगर हम बोलते हैं, टॉप को हमने कोडिंग कर दिया यू पी क्यू, ठीक है। तो हम अगर यू पी क्यू कहते हैं तो अगला बंदा क्या समझ लेता है, ये टॉप के बारे में कहा जा रहा है, ठीक है। तो इसी तरह से पूछा जाएगा कि टॉय को हम क्या कहेंगे। तो सबसे पहले तो हम समझेंगे कि सी पी जेड को बॉय के बारे में कैसे कहा जा रहा है और यू पी क्यू को टॉप के बारे में कैसा कहा, कैसे कहा जा रहा है। इस अंडरस्टैंडिंग को हम क्या कहेंगे, Decoding कहेंगे। और उसी अंडरस्टैंडिंग को यूज़ करते हुए हम टॉय की कोडिंग बनाएंगे, है ना। तो चलिए देखते हैं, B O Y boy, boy को सी पी जेड लिखा गया। कैसे लिखा गया? बी के लिए सी यूज़ किया गया, ओ के लिए पी यूज़ किया गया, वाई के लिए जेड यूज़ किया गया।
टी के लिए यू यूज़ किया गया, ओ के लिए पी यूज़ किया गया, यहाँ भी पी यूज़ था तो यहाँ भी पी यूज़ हुआ, पी के लिए क्यू यूज़ किया गया। अब यहाँ पे टी ओ वाई के लिए लिखना है तो टी ओ वाई के लिए टी क्या है यहाँ पे देखो, टी के लिए हमने यू यूज़ किया था तो यू लिख दिया, ओ के लिए हमने पी यूज़ किया है तो पी लिख दिया, वाई के लिए हमने जेड यूज़ किया है तो हमने जेड लिख दिया। अब हमारा बन गया कोड टी ओ वाई टॉय का, ठीक है। एक दूसरा तरीका और इसको समझने का था, क्या था इसको समझने का दूसरा तरीका कि देखिए बी को सी लिया गया, ओ को पी लिया गया, यानी बी के बाद सी आता है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में एक आगे जा रहे हैं हम, बी से सी, ओ के बाद पी, यू आई के बाद जेड, यानी कि वन प्लस हो रहा है लेटर्स। यहाँ भी T U O P P Q, one forward हो रहा है लेटर्स। तो यहाँ भी हम डायरेक्टली कर सकते थे कि इसको हम वन फॉरवर्ड कर देंगे लेटर्स को। यहाँ टॉय के जगह पे अगर कुछ भी पूछा जाता, जैसे यहाँ पे एप्पल पूछा जाता, तो भी हम इस कॉन्सेप्ट को समझकर इसका हम बना सकते थे। जैसे सिर्फ ये दिया होता, ये नहीं दिया होता, या फिर इनके बाकी लेटर्स नहीं दिए हुए होते, तब हम क्या करते, ये समझते इस कॉन्सेप्ट को कि ये कैसे बन रहा है, ये इससे ये कैसे कन्वर्ट हो रहा है, कैसे इसकी कोडिंग हो रही है, उस चीज़ को हम पहले समझते और हम क्या करते, एप्पल का बना लेते हैं। तो यहाँ देखिए बी को सी वन फॉरवर्डेड है, तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, ए का बी बना देंगे, पी का क्यू, एल का एम, ई का एफ, तो ये बन गई इसकी कोडिंग, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कोडिंग और Decoding को समझते हैं। अब कोडिंग और Decoding कितने तरह के होते हैं वो मैं अभी आपको आगे बताती हूँ। तो चलिए देखते हैं कि कोडिंग कितने तरह के होते हैं। Types of coding, types of coding हमने यहाँ पे क्या लिखा है, चार तरह के होते हैं, four types of coding. First is letter coding, second direct letter coding, third number symbol coding, number और symbol coding, and fourth number is substitution coding, ठीक है। ये चार तरह के कोडिंग्स होते हैं। अब ये चार तरह के कोडिंग्स क्या-क्या होते हैं वो हम लोग देखते हैं। लेटर कोडिंग, लेटर कोडिंग में क्या होता है कि letters are used in forward और बैकवर्ड और both the direction for making some code language. इसमें क्या होता है कि लेटर्स को या तो फॉरवर्ड करके कोड बनाया जाता है या बैकवर्ड करके कोड बनाया जाता है या फिर बोथ डायरेक्शंस में फॉरवर्ड बैकवर्ड करके बनाया जाता है इस तरह से। तो जैसे हम लोग लेते हैं एप्पल ले लो, A double P L E apple, apple को हम क्या लिख देते हैं, फॉरवर्ड कर देते हैं, वन लेटर फॉरवर्ड। अभी इससे पहले मैंने अभी एग्जांपल बताया था, उसमें हम लोगों ने यही यूज़ किया था। ए को बी कर दिया, पी को क्यू, एल को एम एंड ई को एफ, ये फॉरवर्ड में हो गया। अब बैकवर्ड में भी कर सकते थे इसको, ए को हम क्या कर देते हैं, जेड कर देते हैं, ओ कर देते के डी, तो ये हमारा क्या हो गया, बैकवर्ड डायरेक्शन में। इस तरह से बैकवर्ड और फॉरवर्ड किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है, या फिर होता कि इन तीन को क्या किया जाता फॉरवर्ड डायरेक्शन में, इन दोनों को बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो वो हम एक दो में मैच करा के देखेंगे, पता करेंगे कि ये क्या, कौन सा कोड लैंग्वेज इसमें यूज़ किया गया है। तो हमें ये भी पता कर, यही चीज़ देखनी होती है कि यहाँ पे कौन सा कोड लैंग्वेज यूज़ किया जा रहा है। सेकेंड देखते हैं direct letter coding. Direct letter coding में क्या होता है कि letters of a word are directly replaced by the other letter. For example हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो क्या है कि लेटर को या डायरेक्टली रिप्लेस कर दिया जाता है किसी भी लेटर से, ठीक है। एक लेटर को किसी दूसरे लेटर से, उसमें कोई सीक्वेंस नहीं होता है, डायरेक्टली वहाँ पर रिप्लेस कर दिया जाता है एक लेटर को दूसरे लेटर से। जैसे कि देखो वर्ड यहाँ है, कोड यहाँ है। ये word Sally, S A double L Y, Sally को B D C C Z में कोड कर दिया गया और पूछा जा रहा है कि लेस का कोड क्या होगा, ठीक है। तो हम लोग इसमें देखेंगे कि एल के लिए क्या यूज़ हो रहा है, सी यूज़ हो रहा है, तो एल के लिए यहाँ सी यूज़ करेंगे। ए के लिए देखेंगे यहाँ पे क्या यूज़ हो रहा है, डी यूज़ हो रहा है, तो डी लिखेंगे यहाँ पे। वाई के लिए क्या यूज़ हो रहा है, वाई के लिए जेड यूज़ हो रहा है, तो हम जेड लिखेंगे। एंड एस के लिए क्या यूज़ हो रहा है, एस के लिए बी यूज़ हो रहा है, तो हम यहाँ पे बी लिखेंगे। तो इस तरह से हम इसका कोड लैंग्वेज को पढ़ के decoding करके फिर हमारे जो क्वेश्चन होता है हम उसका आंसर उसके अकॉर्डिंग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए नंबर और सिंबल कोडिंग। नंबर और सिंबल कोडिंग में क्या होता है, नंबर्स और symbols are assign to word. कोई भी नंबर या कोई भी सिंबल को क्या किया जाता है, किसी वर्ड में कन्वर्ट कर दिया जाता है। अभी हम लोग क्वेश्चंस करेंगे इससे रिलेटेड तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सब्सटीट्यूशन कोडिंग में क्या होता है कि some particular word are assign to certain name. इसमें कोई नाम दे दिया जाता है, ठीक है, कोई सर्टेन नाम दे दिया जाता है, कोई भी वर्ड को कोई सर्टेन नाम दे दिया जाता है, ठीक है। जैसे कि इसमें एक क्वेश्चंस आते हैं कि हवा को, वाटर को एयर कहा जाता है, एयर को आइस कहा गया, तो इस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। तो उसमें एक नेम दे दिया जाता है, किसी भी वर्ड को एक नाम दे दिया जाता है। तो आगे हम लोग इससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या किया, कोडिंग और decoding के बारे में जानकारी ली और उसके टाइप्स को पढ़ लिया। अब नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे तो हमारे सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और कोडिंग और कोडिंग और decoding से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपके सामने आएगी तो आपको उसको इजीली सॉल्व कर सकेंगे, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ आज की क्लास हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नए कॉन्सेप्ट के साथ, नई चीज़ों के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, see you, take care and all the best.